नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको संतोशी माता की वरत कथा कहने जा रही, हुई यह कथा हर शुक्रवार के दिन सुनने जाने वाली है, तो चलो कथा शुरू करते हैं, एक बुरहिया थी, उसके साथ बेटे थे, छे कमाने वाले थे जबकि एक निककमा था, बुरह चाहों बेटों की रसोई बनाती, भोजन कराती, और उनसे जो कुछ जूठन बचती, वह सात्वें को दे देती, एक दिन वह पतनी से बोला, देखो, मेरी मा को मुझ पर कितना प्रेम है, वह बोली, क्यों नहीं, सबका जूठा जो तुमको खिलाती है, वह बोला, ऐसा नही हो सकता है, मैं जब तक आँखों से न देख लूँ, मान नहीं सकता, बहु हंस कर बोली, देख लोगे, तब तो मानोगे, कुछ दिन बाद त्योहार आया, घर में साथ प्रकार के भोजन और चूरमे के लड्डू बने, वह जांचने को सिर दुखने का बहाना कर, पतला वस् सिर पर ओढ़े, रसोई घर में सो गया, वह कपड़े में से सब देखता रहा, चाहों भाई भोजन करने आये, उसने देखा, माने उनके लिए सुन्दर आसन बिछा, नाना प्रकार की रसोई परोसी और आग्रह करके उन्हें चाहों भोजन करके उठे, तब माने उनकी जू की है, उठ, तू कब खाएगा, वह कहने लगा, मा, मुझे भोजन नहीं करना, मैं अब परदेश जा रहा हूं, माने कहा, कल जाता हो तो आज चला जा, वह बोला, हाँ, आज ही जा रहा हूं, यह कहकर वह घर से निकल गया, सात्वें बेटे का परदेश जाना, चलते समय पत थाप रही थी, वहां जाकर बोला, हम जावे परदेश आवेंगे कुछ काल, तुम रहियो संतोष से, धर्म आपनो पाल, वह बोली, जाओ पिया आनंद से, हमारों सोच हटाए, राम भरो से हम रहें, ईश्वर तुम्हें सहाए, दो निशानी आपन देख, धरू में धीर, स यह गोबर भरा हाथ है, यह कहकर उसकी पीठ पर गोबर के हाथ की थाप मार दी, वह चल दिया, चलते चलते दूर देश पहुंचा, परदेश में नौकरी, वहां एक साहुकार की दुकान थी, वहां जाकर कहने लगा, भाई मुझे नौकरी पर रख लो, साहुकार को जरूर बोला, रह जा, लड़के ने पूछा, तनखा क्या दोगे, साहुकार ने कहा, काम देख कर दाम मिलेंगे, साहुकार की नौकरी मिली, वह सुभ साथ बजे से दस बजे तक नौकरी बजाने लगा, कुछ दिनों में दुकान का सारा लेन देन, हिसाब किताब, ग्राहकों को मा बेचना सारा काम करने लगा, साहुकार के साथ आठ नौकर थे, वे सब चक्कर खाने लगे, यह तो बहुत होशियार बन गया, सेठ ने भी काम देखा और तीन महिने में ही उसे आधे मुनाफे का हिस्सेदार बना लिया, वो कुछ वर्ष में ही नामी सेठ बन गया और मालिक सारा कारोबार उस पर छोड़ कर चला गया, पती की अनुपस्थिती में सास का अत्याचार इधर उसकी पतनी को सास ससुर्दू, ख़ देने लगे, सारी ग्रहस्थी का काम कराके उसे लकडी लेने जंगल में बेजते, इस बीच घर के आटे से जो भूसी निकलती उसकी पानी, एक दिन वो लकडी लेने जा रही थी, रास्ते में बहुत सी स्त्रिया संतोशी माता का व्रत करती दिखाई दी, संतोशी माता का व्रत वो वहां खडी होकर कथा सुनने लगी और पूछा बहिनो तुम किस देवता का व्रत करती हो और उसके करने से क्या फाल मिलता है यदि तुम इस व्रत का विधान मुझे समझा कर कहोगे तो मैं तुम्हारा बड़ा अहसान मानूंगी तब उनमें से एक स्त्री बोली सुनो ये संतोशी माता का व्रत है इसके करने से निर्धनता, दरिद्रता का नाश होता है और जो कुछ मन में कामना हो सब संतोशी माता की कृपा से पूरी होती है तब उसने उससे व्रत की विधी पूछी संतोशी माता व्रत विधी वह भगतेनी स्त्री बोली सवा आने का गुर्चना लेना इच्छा हो तो सवा पांच आने का लेना या सवा रुपे का भी सहुलियत के अनुसार लाना, बिना परेशानी और श्रद्धा वप्रेम से जितना भी बन पड़े सवाया लेना, प्रत्येक शुक्रवार को निराहार रहकर कथा सुनना, इसके बीच क्रम तूटे नहीं, लगातार नियम पालन करना, सुनने वाला कोई न मिले तो धीका दीपक जला उसके आगे या जल के पात्र को सामने रख कर कथा कहना, जब कारियस सिधह न हो नियम का पालन करना और कारियस सिधह हो जाने पर व्रत का उद्यापन करना, तीन मास में माता फल पूरा करती है, यदि किसी के ग्रह खोटे भी हो, तो भी माता व वर्ष भर में कार्य सिधह करती है, फल सिधह होने पर उद्यापन करना चाहिए बीच में नहीं, उद्यापन में आडाई सेर आटे का खाजा तथा इसी परिमान से खीर तथा चने का साग करना, आथ लड़कों को भूजन कराना, जहां तक मिले देवर, जेथ, भाई न मिले तो रिष्टेदारों और पास पडोसियों को बुलाना, उन्हें भूजन करा यथा शक्ती दक्षिना दे माता का नियम पूरा करना, उस दिन घर में खटाई न खाना, ये सुन बुडिया के लड़के की बहु चल दी, व्रत का प्रण करना और मा संतोशी का दर्शन देना रास्ते में लकडी के बोज को बेच दिया और उन पैसों से गुड़ चना ले माता के व्रत की तयारी कर आगे चली और सामने मंदिर देखकर पूछने लगी ये मंदिर किसका है, सब कहने लगे संतोशी माता का मंदिर है, ये सुनकर माता के मंदिर में जाकर चरणों म लोटने लगी, दीन हो विनती करने लगी मा मैं निपट अज्यानी हूँ, व्रत के कुछ भी नियम नहीं जानती, मैं दू, की हूँ, हे माता, जगत जन्नी मेरा दू, ख़ दूर कर मैं तेरी शरण में हूँ, माता को दया आई एक शुक्रवार बीता की दूसरे को उसके पती क पत्र आया और तीसरे शुक्रवार को उसका बेजा हुआ पैसा आ पहुचा, ये देख जेट जिथानी मुह सिकोने लगे, लड़के ताने देने लगे, काकी के पास पत्र आने लगे, रुपया आने लगा, अब तो काकी की खातिर बढ़ेगी, बेचारी सरलता से कहती भाया कागज आवे रुपया आवे हम सब के लिए अच्छा है, ऐसा कहकर आखों में आशू भर कर संतोशी माता के मंदर में आ मातेश्वरी के चरणों में गिर कर रोने लगी, मा मैंने तुमसे पैसा कब मानगा है, मुझे पैसे से क्या काम है, मुझे तो अपने सुहाग से काम है मैं तो अपने स्वामी के दर्शन मांगती हूँ, तब माता ने प्रसन होकर कहा जा बेटी, तेरा स्वामी आएगा ये सुनकर खुशी से बावली होकर घर में जा काम करने लगी, अब संतोशी मा विचार करने लगी, इस भोली पुत्री को मैंने कह तो दिया कि तेरा पती आएगा लेकिन कैसे, वो तो इसे स्वापन में भी याद नहीं करता उसे याद दिलाने को मुझे ही जाना पड़ेगा, इस तरह माता जी उस बुड़िया के बेटे के पास जा स्वापन में प्रकट हो कहने लगी साहुकार के बेटे, सो रहा है या जागता है वो कहने लगा माता सोता भी नहीं, जागता भी नहीं हूँ कहो क्या आग्या है तेरे माँ बाप उसे परेशानी दे रहे हैं, वो तेरे लिए तरस रही है, तू उसकी सुद्ध ले वो बोला हा माता जी यह तो मालूम है, परन्तु जाओं तो कैसे, परदेश की बात है, लेन देन का कोई हिसाब नहीं, कोई जाने का रास्ता नहीं आता, कैसे चला जाओं? मा कहने लगी मेरी बात मान, सवेरे नहा धोकर संतोशी माता का नाम ले, घी का दीपक जला दंडवत कर दुकान पर जा बैठ, देखते देखते सारा लेन देन चुक जाएगा, जमा का माल बिक जाएगा, सांज होते होते धन का भारी ठेर लग जाएगा, अब बुडे की बा मान कर वह नहा धोकर संतोशी माता को दंडवत धी का दीपक जला दुकान पर जा बैठा, थोड़ी देर में देने वाले रुपया लाने लगे, लेने वाले हिसाब लेने लगे, कोठे में भरे सामान के खरीददार नकद दाम दे सौधा करने लगे, शाम तक धन का भारी ठे उधर उसकी पत्मी जंगल में लकडी लेने जाती है, लोटते वक्त माता जी के मंदर में विश्राम करती, वह तो उसके प्रते दिन रुखने का जो स्थान थहरा, धूल उरती देख वह माता से पूछती है, हे माता, ये धूल कैसे उड़ रही है? माता कहती है, हे पुत्री, तेरा पती आ रहा है, अब तू ऐसा कर लक्रियों के तीन बोज बना ले, एक नदी के किनारे रख और दूसरा मेरे मंदर पर वह तीसरा अपने सिर पर, तेरे पती को लक्रियों का गठर देख मोह पैदा होगा, वो यहां रुकेगा, नाश्ता पान खाकर मा से मिलने जाएगा, तब तू लक्रियों का बोज उठा कर जाना और चौक में गठर डाल कर जोर से आवाज लगाना लो सासू जी, लक्रियों का गठर लो, भूसी की रोटी दो, नारियल के खेपडे में पानी दो, आज महमान कौन आया है, माताजी से बहुत वो प्रसन मन से लक्रियों के तीन गठर बनाई, एक नदी के किनारे पर और एक माताजी के मंदर पर रखा, इतने में मुसाफिर आपहंचा, सूखी लकडी देख उसकी इच्छा उत्पन हुई कि हम यही पर विश्राम करें और भोजन बना कर खापी कर गाव जाएं, इसी तरह रुप कर भोजन बना, विश्राम करके गाव को गया, सबसे प्रेम से मिला, उसी समय सिर पर लकडी का गठर लिये वो उतावली सी आती है, लक्रियों का भारी बोज आंगन में डाल कर जोर से तीन आवाज देती है, लो सासू जी, लक्रियों का गठर लो, भूसी की रो आ बैठ, मीठा भात खा, भोजन कर, कपड़े गहने पहन, उसकी आवाज सुन उसका पती बाहर आता है, अंगूठी देख व्याकुल हो जाता है, मा से पूछता है मा ये कौन है, मा बोली बेटा ये तेरी बहु है, जबसे तू गया है तबसे सारे गाव में भटकती फिरती है, घर का काम काज कुछ करती नहीं, चार पहर आकर खा जाती है, वो बोला ठीक है मा मैंने इसे भी देखा और तुम्हें भी, अब दूसरे घर की ताली दो, उसमें रहूंगा, मा बोली ठीक है, जैसी तेरी मर जी, तब वो दूसरे मकान की तीसरी मंजिल का कमरा खोल सारा स शुक्रवार आया, शुक्रवार वरत के उद्यापन में हुई भूल, किया खटाई का इस्तेमाल, उसने पती से कहा मुझे संतोशी माता के वरत का उद्यापन करना है, पती बोला खुशी से कर लो, वो उद्यापन की तयारी करने लगी, जिठानी के लड़कों को भोजन के लिए कहने गई, उन्होंने मंजूर किया, परंतो पीछे से जिठानी ने अपने बच्चों को सिखाया, देखो, भोजन के समय खटाई मांगना, जिससे उसका उद्यापन पूरा नहो, लड़के जीमने आए, खीर खाना पेट भर खाया, परंतो बाद में खाते ही कहने लग लड़के उठ खड़े हुए, बोले पैसा लाओ, भोली बहु कुछ जानती नहीं थी, उन्हें पैसे दे दिये, लड़के उसी समय हट करके इमली खटाई ले खाने लगे, ये देखकर बहु पर माताजी ने कोप किया, राजा के दूद उसके पती को पकड़ कर ले गए, ज बेट जेथानी मन माने वचन कहने लगे, लूट लूट कर धन एकठा कर लाया है, अब सब मालूम पढ़ जाएगा जब जेल की मार खाएगा, बहु से यह सहन नहीं हुए, मा संतोशी से मागी माफी रोती हुई माताजी के मंदर गई, कहने लगी है माता, तुमने क्या किया हसा कर अब भक्तों को रुलाने लगी, माता बोली बेटी तुने उद्यापन करके मेरा वरत भंग किया है, वो कहने लगी माता मैंने कुछ अपराद किया है, मैंने तो भूल से लड़कों को पैसे दे दिये थे, मुझे क्षमा करो, मैं फिर तुम्हारा उद्यापन करूंग मा बोली अब भूल मत करना, वो कहती है अब भूल नहीं होगी, अब बतलाओ वे कैसे आवेंगे, मा बोली जा पुत्री तेरा पती तुझे रास्ते में आता मिलेगा, वो निकली राह में पती आता मिला, वो पूची कहां गय थे, वो कहने लगा इतना धन जो कमाया है, उसक सन हो बोली भला हुआ अब घर को चलो कुछ दिन बाद फिर शुक्रवार आया फिर किया वरत का उद्यापन वो बोली मुझे फिर माता का उद्यापन करना है पती ने कहा करो बहु फिर जेठ के लड़कों को भूजन को कहने गई जेठानी ने एक दो बाते सुनाई और सब खाने को दो वो बोली खटाई किसी को नहीं मिलेगी आना हो तो आओ वो ब्राहमन के लड़के लाकर भूजन कराने लगी यथा शक्ती दक्षिना की जगह एक-एक फल उन्हें दिया संतोशी माता प्रसन हुई संतोशी माता का फल माता की कृपा होते ही नवमे मास में उसके चंद्रमा के समान सुन्दर पुत्र प्राप्त हुआ, पुत्र को पाकर प्रतिदिन माता जी के मंदर को जाने लगी मा ने सोचा ये रोज आती है, आज क्यों न इसके घर चलूँ यह विचार कर माता ने भयानक रूप बनाया, गुर्चने से सनामुख, उपर सून्द के समान होट, उस पर मक्खियां भिन-भिन कर रही थी देहली पर पैर रखते ही उसकी सास चिल्लाई देखो रे, कोई चुर्यल दाकिन चली आ रही है, लड़कों इसे भगाओ, नहीं तो किसी को खा जाएगी लड़के भगाने लगे, चिल्ला कर खिर्की बंद करने लगे बहु रोशंदान में से देख रही थी, प्रसन्नता से पगली बंद चिल्लाने लगी आज मेरी माताजी मेरे घर आए है वो बच्चे को दूद पीने से हटाती है, इतने में सास का क्रोध फट पड़ा वो बोली क्या उतावली हुई है, बच्चे को पटक दिया, इतने में मा के प्रताप से लड़के ही लड़के नजर आने लगे वो बोली मा मैं जिसका वरत करती हूँ ये संतोशी माता है, सबने माताजी के चरण पकड़ लिये और विनती कर कहने लगे है माता, हम मूर्ख हैं, अज्यानी हैं, तुम्हारे वरत की विधी हम नहीं जानते, वरत भनकर हमने बड़ा अपराद किया है, जग माता आप हमारा अपराद क्षमा करो, इस प्रकार माता प्रसन हुई, बहु को प्रसन हो जैसा फल दिया, वैसा माता सब को दे, जो पड़े उसका मनोरत पूर्ण हो, बोलो संतोशी माता की जाए, दोस्तों कमेंट बॉक्स में संतोशी माता की जाए, अवश्य लिखें, इस वीडियो को अपने फैमली ग्रूप में शेयर कर दे, जिससे वह भी यह कथा सुन लेवे, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को आए करे धन्यवाद